हेलो दोस्तों, अगर आपके पास GST नंबर है तो अभी आपने एक न्यूज़ ज़रूर सुनी होगी। एक स्पेशल All India drive चला रहे हैं अगेंस्ट fake GST registration. आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। हम ये देखेंगे कि ये ड्राइव कैसे और क्यों चालू हो रही है, क्या ऑब्जेक्टिव है इसका, और इस ड्राइव से बचने के लिए हमें क्या स्टेप्स लेने चाहिए। मतलब अगर GST इंस्पेक्शन अगर हम हमारे यहाँ पे हो जाती है तो हमारे पास पहले से हमें क्या प्रिकॉशनरी स्टेप लेने चाहिए। तो दोस्तों आइए पहले देखते हैं कि ड्राइव कैसे चालू हो रही है और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। 24 अप्रैल 2023 में ये एक मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में ये डिसाइड किया गया है कि जो फेक और बोगस GST registration होते हैं, ठीक है, उनको कंटेन किया जाएगा, उनको आइडेंटिफाई करके उनको कंटेन किया जाएगा और उनसे डील करने वाले जो लोग होते हैं उनके तरफ भी कुछ एक्शन लेने की बात इसमें हुई है, ठीक है। तो इस मीटिंग में क्या हुआ है, इस मीटिंग में डिस्कस किया गया है वो मेजर्स लेने के लिए जिसमें कि एक ये जो ड्राइव है वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है इसका। तो ये ड्राइव सजेस्ट की गई थी उस मीटिंग में कि 16 May से 15 July 2023 तक ये ड्राइव चलने का प्रपोज़ल था, तो इसीलिए अभी आजकल न्यूज़ में ये चल रहा है, ठीक है। अब इस ड्राइव में क्या एक्शन लेने की बात की गई है, इस ड्राइव में एक्शन ये लेने की बात की गई है कि आफ्टर डिटेल्ड वेरिफिकेशन अगर जो इंस्पेक्टर या जो भी वेरीफाई करने के लिए आए उनको अगर ये लगता है कि जो GST नंबर किसी प्लेस पे चालू है वो अगर नॉन एग्जिस्टेंट है, यानी कि वो है ही नहीं, मतलब वो बिज़नेस नॉन एग्जिस्टेंट है या फिक्टिशियस है, तो फिर वो इनिशिएट करेंगे action for suspension and cancellation of registration of the of the said tax payer. तो GST नंबर सस्पेंड और कैंसिल करने का एक्शन इनिशिएट होगा इसमें। फर्दर इसमें ये भी बोला हुआ है कि उनका जो इनपुट टैक्स क्रेडिट है जो उनके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में आ रहा है उसको भी वो ब्लॉक करेंगे। और जो लोग उनसे डील कर रहे हैं, मतलब समझो कि जो लोग उनसे कुछ गुड्स या सर्विसेज सप्लाई करवा रहे हैं, तो वो डेटा उनको GSTR 1 से मिल जाएगा। तो वो उन लोगों के अगेंस्ट जो कि जिन्होंने इन, इनके साथ ट्रांजैक्शन की है उनके अगेंस्ट वो डिमांड और रिकवरी एक्शन भी इनिशिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे अब हम ये देखेंगे कि अगर कोई जेन्युइन टैक्स पेयर या जेन्युइन GST रजिस्टर्ड पर्सन है, अगर उसके वहाँ पे GST ऑफिसर इंस्पेक्ट करने के लिए आ जाते हैं तो उनको क्या करना चाहिए और उससे पहले हमें क्या प्रिपेयर करके रखना है। तो आइए दोस्तों अब देखते हैं कि क्या स्टेप्स हमें लेने हैं इसमें, प्रिकॉशनरी स्टेप्स।
Display of GST registration certificate. तो दोस्तों रूल 18(1 GST का ये कहता है कि हर रजिस्टर्ड पर्सन को अपने प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस में और additional every additional place of business में GST सर्टिफिकेट को डिस्प्ले करना है इन अ प्रोमिनेंट लोकेशन। सबसे पहले रिक्वायरमेंट हमारी ये हो गई कि हमें अपने प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस में, और अगर हमारे पास कोई एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस एक या एक से ज़्यादा है तो हर जगह हमें अपना GST सर्टिफिकेट डिस्प्ले पे रखना है। दूसरा रिक्वायरमेंट है हमारा डिस्प्ले ऑफ नेम बोर्ड। तो 18(2 रूल ये कहता है कि हमें हमें नेम बोर्ड का डिस्प्ले करना है at registered principal place of business और at every additional place of business. उस नेम बोर्ड में हमें डिस्प्ले करना है ट्रेड नेम, GST नंबर और एड्रेस। ठीक है, तो आपके जितने भी एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस है वहाँ पर नेम बोर्ड ये इन चीज़ों के साथ आपको डिस्प्ले करवाना है और अपने प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस में भी इंश्योर करिए कि आपका नेम बोर्ड हो। दोस्तों नेक्स्ट स्टेप जो हमें इसमें लेना है वो है maintain documents of address proof. तो इसका मतलब ये हुआ कि डिपेंडिंग ऑन आपका जो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस या एडिशनल प्लेस ऑफ बिजनेस है, डिपेंडिंग ऑन कि वो रेंटेड है या ओन्ड है, आपको अपने address proof के डॉक्यूमेंट मेंटेन करने हैं। तो क्या क्या मेंटेन करना है, अगर आपका रेंटेड है तो आपको रेंट एग्रीमेंट और ओनरशिप का प्रूफ यानी कि address proof आपको लाइक इलेक्ट्रिसिटी बिल या इस तरह के कोई और प्रूफ आपको रेंट एग्रीमेंट के साथ रखना है। अगर आपकी ओन प्रॉपर्टी है तो आपके पास ओनरशिप का प्रूफ होना चाहिए। अगर आप प्रॉपर्टी किसी से एनओसी पे लिए हो तो आपके पास ओनरशिप का प्रूफ और एनओसी दोनों होना चाहिए। और दोस्तों इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि काफ़ी इग्नोरेंस है उस चीज़ को लेके। अगर आप अपना बिज़नेस को मल्टीपल प्लेसेस से कंडक्ट कर रहे हो तो आपको ये इंश्योर करना है कि जितने भी प्लेसेस से आप बिज़नेस कंडक्ट कर रहे हो वो सारे आपके GST सर्टिफिकेट में एडेड होने चाहिए। तो अगर आपका कोई प्लेस ऐसा है जिस आप जहाँ से आप कंडक्ट कर रहे हो बिज़नेस को लेकिन आपका एडेड नहीं है GST सर्टिफिकेट में, तो आप ऐड करो उसको as an additional place of business. ठीक है, नेक्स्ट रिक्वायरमेंट है हमारा maintenance of sale and purchase record and regular filing of GST returns. तो दोस्तों वैसे तो ये GST की स्क्रूटनी नहीं है, मतलब आपके ऊपर कोई स्क्रूटनी नहीं बैठ गई, लेकिन फिर भी GST एक्ट हमें ये रिक्वायर करता है कि हम सेल एंड परचेज़ के जो डॉक्यूमेंट है वो अपने रजिस्टर्ड प्लेस ऑफ बिजनेस में मेंटेन करें, तो वो हमें मेंटेन करके रखने चाहिए और हमें अपने जो GST रिटर्न है वो भी properly and in time file करवाने चाहिए। नेक्स्ट रिक्वायरमेंट है हमारी, क्योंकि आ, हमने अभी जैसे पहले डिस्कस किया था कि जो भी लोग बोगस GST registration वालों से डील करेंगे उनका GSTR वन देख के आ, जिनसे भी वो डील कर रहे हैं, मतलब वो जिसको भी सप्लाई कर रहे हैं, उन उनके against GST department recovery and demand का एक्शन ले सकती है, जो उन्होंने इनपुट टैक्स क्रेडिट लिया होगा उन बोगस पार्टियों से डील करके, ठीक है। तो अब आपने अगर ऐसा लाइक ऐसा कोई ट्रांजैक्शन आपको नहीं पता कि आप किसके साथ डील कर रहे हो, तो दोस्तों बेटर अब ये रहेगा कि अगर आप कोई बड़ा ट्रांजैक्शन कर रहे हो, हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन कर रहे हो, ठीक है, और किसी आप नए डीलर के साथ आप डील करने जा रहे हो, तो आप थोड़ा सा ड्यू डिलिजेंस परफॉर्म करो। आप ये जानने की कोशिश करो कि जिसके साथ आप डील कर रहे हो वो एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं, वो जेन्युइन है कि नहीं है, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि आप सेफ़ रहोगे। आप आपका जो इनपुट टैक्स क्रेडिट जो आपने उनको पेमेंट किया है GST का, उसका जो आप क्रेडिट लेते हो वो आपका सेफ़ रहेगा, नहीं तो वो आप आपके ऊपर भी डिमांड एंड रिकवरी के की प्रोसीडिंग चला सकते हैं। तो अपनी सेफ्टी के लिए आपको ड्यू डिलिजेंस परफॉर्म करना चाहिए। दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो देखने के बाद समझ में आ गया होगा कि ये ड्राइव क्यों चलाई जा रही है और इस ड्राइव में क्या एक्शन लिया जाएगा और हमें क्या स्टेप्स पहले से ही प्रिकॉशनरी करने हैं, ताकि हम अगर हमारे भी ऑफिस में या हमारे प्लेस पे अगर कोई किसी का विज़िट हो जाता है GST ऑफिसर का, तो हमारे पास अगर ये चीज़ें पहले से ही होंगी तो हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी और इन सबसे हम आराम से बच पाएंगे। अगर आपको इस पूरे ड्राइव के ऊपर या कैसे उसे बचा जाए उसके ऊपर अगर आपका कोई क्वेश्चन या कोई आप, आपका कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक करिए और ऐसी और इन्फॉर्मेटिव videos के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.